इस धरती पर इंसान के बनाए एक से बढ़कर एक खूबसूरत और आकर्षक चीज़ें हैं, जिन्हें देखने के लिए हर साल पर्यटक एक जगह से दूसरी जगह पर जाते हैं। ऐसे ही इंसानों ने धरती पर एक ऐसी भी चीज़ बनाई है जिसे अंतरिक्ष से भी देखा जा सकता है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं the great wall of China की, जो इतनी लंबी है कि उसकी एक सटीक तस्वीर क्लिक करने के लिए आपको अंतरिक्ष में इंटरनेशनल स्पेस सेंटर तक जाना होगा। नमस्कार दोस्तों, the 007 की एक और बेहतरीन वीडियो में आपका स्वागत है। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। आखिर इतनी लंबी दीवार को कैसे बनाया गया होगा और इसे बनाने की मुख्य वजह क्या रही होगी? इन सवालों का जवाब बीते कुछ सालों में पुरातत्व और वैज्ञानिकों की टीम ने खोज निकाला है। चलिए जानते हैं great wall of china से जुड़े कुछ रोचक तथ्य। चीन की राजधानी बीजिंग शहर में दुनिया की सबसे लंबी और पुरानी दीवार है, जिसे great wall of china के नाम से जाना जाता है। यह दीवार मिट्टी और पत्थरों की मदद से बनाई गई है। इस दीवार की डिजाइन किलेनुमा है। The great wall of China के एक छोर से दूसरे छोर तक पैदल पहुंचने में लगभग सत्रह महीनों का लंबा वक्त लग जाता है, जिसकी वजह से इस दीवार को पूरा देख पाना किसी भी पर्यटक के लिए लगभग नामुमकिन है। ये दीवार कई ऊंचे ऊंचे पहाड़ों से लेकर घने जंगलों और गर्म रेगिस्तानी इलाकों से होकर गुजरती है। इस दीवार की कुल लंबाई इक्कीस हजार एक सौ छियानवे किलोमीटर है। ऐसे में जहां आज के आधुनिक समय में great wall of china पर पैदल चलना भी मुश्किल होता है, वहीं आज से कई सौ साल पहले इस दीवार को मजदूरों ने कैसे बनाया होगा। ऐसा कहा जाता है कि great wall of china को बनाने में देश के विभिन्न शासकों का हाथ था, जिन्होंने दुश्मन देशों से अपने देश की रक्षा करने के लिए पांचवीं से सोलहवीं शताब्दी के बीच चीन की विशाल दीवार को बनवाया था। लेकिन आज great wall of china का बहुत बड़ा हिस्सा टूट चुका है, या फिर यूं कहें कि दीवार के कई पत्थर गिर चुके हैं। लेकिन बीजिंग के जिंगसांगलिंग पहाड़ पर यह दीवार आज भी अपने वास्तविक हालत में मौजूद है। यानी इस जगह पर न तो great wall of china को कोई खास नुकसान पहुंचा है और न ही उसके पत्थर निकले हुए हैं, जिसकी वजह से इस दीवार पर दीवार के असल ऐतिहासिक रूप को देखा जा सकता है। Great wall of china के इस हिस्से में हर सौ मीटर के बाद एक वॉच टावर बनाया गया है, जिसके ऊपर खड़े होकर आसपास के पहाड़ों और जंगल का मनमोहक दृश्य देख सकते हैं।
इतना ही नहीं, वॉच टावर के निचले हिस्से में एक साथ 50 लोगों के ठहरने या रुकने की जगह बनाई गई है और साथ ही उसमें हवा की आवाजाही के लिए बड़ी-बड़ी खिड़कियाँ भी हैं। इसी तरह के इस दीवार में कुल पच्चीस हजार वॉच टावर हैं, जहाँ प्राचीन काल में चीन के सैनिक ठहरते थे और इन वॉच टावर पर खड़े होकर दुश्मनों की गतिविधि पर नजर रखते थे। साथ ही इन वॉच टावर में खास तरह की सुराग यानी छेद भी हैं, जिनके ऊपर शोधकर्ताओं ने काफी रिसर्च की है। उनकी इस रिसर्च से पता चलता है कि वॉच टावरों पर बनाए गए सुराग दुश्मन सेना द्वारा हमले किए जाने की स्थिति में इस्तेमाल किए जाते थे, जिनकी मदद से दुश्मन पर आग के गोले या फिर तोप से हमला किया जा सकता था। इससे वॉच टावर के अंदर सैनिक दुश्मन के हमले से सुरक्षित रहते थे, जबकि उनके ऊपर जवाबी कार्रवाई भी कर सकते थे। ऐसे में सवाल खड़ा होता है कि आखिर चीनी शासकों को किस दुश्मन का खतरा था, जिसकी वजह से उन्हें इतनी बड़ी और मजबूत दीवार को खड़ा करने का फैसला लेना पड़ा था। दरअसल उस दौर में मंगोल शासकों का आतंक पूरी एशिया में फैला हुआ था, जो समृद्धि राज्यों को हड़पने या फिर उनके ऊपर हमला करके उन्हें लूट लेते थे। ऐसे में मंगोलों के हमलों और लूटपाट से बचने के लिए चीन के शासकों ने एकजुट होकर great wall of china बनाने का फैसला किया था, जो सिर्फ एक सुरक्षा दीवार नहीं बल्कि अपने आप में एक मिलिट्री बेस हुआ करती थी। लेकिन great wall of china को खड़ा करना अपने आप में बहुत ही चुनौती भरा काम था, जिसे आज से कई सौ साल पहले बिना किसी आधुनिक मशीन के बनाया गया था। इतना ही नहीं, इस दीवार का एक बहुत बड़ा हिस्सा उन इलाकों में आता है जहां आम इंसान का पहुंच पाना भी मुश्किल है। ऐसे में ये सवाल भी खड़ा होता है कि उस दौर में chin ki deevar को बनाने के लिए मुश्किल जगहों तक कैसे पहुंचा गया होगा और कैसे पूरी दीवार को बनाने का कार्य पूरा किया गया होगा। इसके लिए शोधकर्ताओं की टीम ने काफ़ी साल तक great wall of china पर रिसर्च की, जिसके बाद उन्होंने इसकी कंस्ट्रक्शन को लेकर चौंकाने वाले खुलासे किए थे। आपको जानकर हैरानी होगी, great wall of china के कुछ हिस्से में 50 से भी ज़्यादा गुप्त दरवाजे हैं, जिनकी मदद से दीवार पर चढ़े बिना किसी जगह से दूसरी जगह पहुंचा जा सकता था। ये दरवाजे दीवार के निचले हिस्से पर हैं, जो पहाड़ों और घने जंगलों के बीच छिपे हुए हैं और उन्हें आसानी से नहीं देखा जा सकता है। जब शोधकर्ताओं ने इन दरवाजों को बनाने का मकसद तलाश करने की कोशिश की तो वो इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि चीनी शासकों ने जानबूझकर इन दरवाजों का निर्माण करवाया होगा। उस दौर में चीन के सैनिक इन गुप्त दरवाजों का इस्तेमाल करके अपने राज्य से मंगोलों के राज्य में घुसपैठ करते होंगे और साथ ही मंगोल सैनिकों की वेशभूषा अपनाकर उनके ऊपर निगरानी करते होंगे। जब चीनी सैनिकों का काम पूरा हो जाता था तो इन्हीं गुप्त दरवाजों का इस्तेमाल करके वे वापस लौट आते थे और दरवाजों का मुंह बड़ी-बड़ी चट्टानों की मदद से बंद कर दिया जाता था। इतना ही नहीं, great wall of china में एक गुप्त सुरंग भी बनवाई गई थी। इसके बारे में रिसर्च के दौरान खोजा गया था कि chin ki deevar में इस गुप्त सुरंग को बनाने का मकसद यह था कि अगर मंगोल के सैनिक चीन में घुसपैठ करने के लिए दीवार पर चढ़ाई करने की कोशिश करते हैं तो उस स्थिति में चीनी सैनिक सुरंग की बाहरी दीवार को तोड़कर उनके ऊपर हमला कर सकते थे और उन्हें दीवार पर चढ़ाई करने से रोक सकते थे। chin ki deevar में शोधकर्ताओं को एक ही सुरंग मिली, जिसकी दीवार अंदर की तरफ से टूटी हुई है, यानी उस सुरंग की मदद से चीनी सैनिकों ने मंगोल सेना को अपने देश में घुसपैठ करने से रोका होगा। लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि चीन की दीवार में सिर्फ एक ही सुरंग है, बल्कि पूरी great wall of china में अलग-अलग जगहों पर इस तरह की गुप्त सुरंगें बनाई गई थी। हालांकि चीनी सैनिकों को कभी भी अन्य सुरंगों का इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं पड़ी थी, जिसकी वजह से उनकी दीवारों को नहीं तोड़ा गया था। जाहिर सी बात है कि जब चीनी शासकों ने इस दीवार को मिलिट्री बेस के रूप में तैयार करवाया था तो उसका कोई ना कोई हेडक्वार्टर जरूर रहा होगा। लिहाजा उस हेडक्वार्टर को खोजने के लिए शोधकर्ताओं ने ड्रोन की मदद ली, जिसने great wall of china के शुरुआती पॉइंट गोबी डेजर्ट के पास एक बड़ा सा किला खोज निकाला था। अगर शोधकर्ताओं की माने तो यह किला बहुत ही बड़ा और आकर्षक है, जिसे रेगिस्तान के बीचों बीच बनाने का दूसरा मकसद समझ में ही नहीं आता है। इसलिए यह माना जाता है कि यह अकेला ही great wall of china का हेडक्वार्टर रहा होगा। इस दीवार का एक हिस्सा समुद्र में जाकर खत्म हो जाता है और वहां भी चीनी सैनिक हर वक्त दुश्मन पर नजर रखने का काम किया करते थे। गोबी डेजर्ट में great wall of china का एक पुराना स्वरूप भी है, जहां इस दीवार का पुराना हिस्सा 250 किलोमीटर के एरिया में फैला हुआ है। यह दीवार वर्तमान में काफी खस्ता हालत में है, जिसके ऊपर चढ़ाई नहीं की जा सकती है। लेकिन प्राचीन काल में चीनी शासकों द्वारा the great wall of China को बनाने से पहले इस दीवार को बनाया गया था, जिसका ज़्यादातर हिस्सा मिट्टी और लकड़ी के टुकड़ों से मिलकर बना हुआ है। शोधकर्ताओं की रिसर्च के अनुसार वहां उन्हें 2200 साल पुरानी कुछ चीज़ों के अवशेष मिले थे। ऐसे में यह सवाल खड़ा होता है कि आखिर इस पुरानी दीवार को क्यों बनवाया गया था, क्योंकि उस दौर में तो चीनी शासकों को मंगोल के हमलावरों का कोई खतरा नहीं था। फिर इस दीवार को किस मकसद से बनाया गया था? शोधकर्ताओं को इन सवालों का जवाब अब भी ढूंढना था। शोधकर्ताओं को पुरानी दीवार से लकड़ी के कुछ अवशेष मिले, जिन पर चीनी भाषा में कुछ लिखा था। लकड़ी के उन टुकड़ों पर मिलिट्री के सैनिकों के लिए संदेश लिखा हुआ था।
जिसके मुताबिक अगर कोई भी बाहरी दुश्मन हमला करता है तो दीवार के पास वॉच टावर पर दिन के समय झंडा पहरा दिया जाए। वहीं अगर दुश्मन रात के अंधेरे में हमला करते हैं तो उस स्थिति में वॉच टावर पर आग लगा दी जाए। आपको बता दें कि उस दौर में चीनी शासकों को हैंस से खतरा रहा करता था, जो मंगोल शासकों से ज़्यादा खतरनाक हुआ करते थे और हत्या और लूटपाट की घटनाओं को अंजाम देने में काफ़ी आगे थे। उस दौर के शासकों ने हैंस हमलावरों से बचने के लिए पुरानी दीवार का निर्माण करवाया था, जिसका मकसद great wall of china की तरह दुश्मन को देश के अंदर घुसपैठ करने से रोकना था। चीन की इस पुरानी दीवार को सिल्क व्यापारियों की सुरक्षा को ध्यान में रखकर भी बनवाया गया था, क्योंकि इस दौर में सिल्क की मांग दुनिया भर में काफ़ी ज़्यादा हुआ करती थी। जब व्यापारी सिल्क लेकर एक जगह से दूसरी जगह की लंबी यात्रा पर निकलते थे तो उनके ऊपर चोर, डाकू और लुटेरे हमला कर देते थे। चीन के शासकों ने सिल्क रूट को सुरक्षित बनाने के लिए कई किलोमीटर लंबी एक दीवार का निर्माण करवाया, जिसमें मिट्टी के गुंबद बनाकर उन्हें आपस में कनेक्ट किया गया था। अगर कोई हमलावर सिल्क रूट पर लूटपाट को अंजाम देता था तो उस स्थिति में पुरानी दीवार पर सैनिक हमलावर से मुकाबला करके लूटपाट की घटना को रोकने में अहम भूमिका निभाते थे। लेकिन गुजरते वक्त के साथ चीन को हैंस से नहीं बल्कि मंगोल शासकों के हमले का सामना करना पड़ा था, जिसकी वजह से चीन के नए शासकों ने पुराने शासकों के नक्श एक कदम पर चलते हुए एक नई दीवार बनाने का फैसला किया था। इस तरह great wall of china को बनाने का आइडिया चीनी शासकों के दिमाग में आया था, जिसने कई सालों तक चीन को हत्या और लूटपाट की गतिविधियों से सुरक्षित रखने में अहम भूमिका निभाई थी। दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं ऐसे ही किसी बेहतरीन वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।